हेलो गाइस, ये है शॉर्ट वीडियो कि अभी यूनिवर्स, अभी आपके स्पिरिट गाइड्स आपको क्या बताना चाहते हैं, अभी आपको अपनी लाइफ में क्या जानने की ज़रूरत है। ओके, सो चलिए पहला कार्ड जो आपके लिए है that is believe in the impossible. So universe और आपके स्पिरिट गाइड्स आपसे कह रहे हैं कि प्लीज़ इम्पॉसिबल पे बिलीव रखिए, ठीक है। मे बी अभी आपकी लाइफ में सिचुएशन ऐसी चल रही है जहाँ आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें हैं जो आपकी लाइफ में कभी पॉसिबल नहीं हो पाएंगी, आपको कभी नहीं मिल पाएंगी, आप गिव अप कर रहे हो, अपने ड्रीम पे होप छोड़ रहे हो, आप ऐसा सोच रहे हो कि जो भी आप आपके माइंड और दिल में आप सोच रहे हो ना वो कभी पॉसिबल नहीं हो पाएगा, आपको कोई भी उम्मीद दिखाई नहीं दे रही है, बट ऐसा नहीं है। यूनिवर्स आपसे कह रहे हैं कि प्लीज़ अपने ड्रीम पे गिव अप मत करिए, बिलीव करिए, अपने अपने आप पे बिलीव रखिए कि आपको वो चीज़ जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो वो जल्दी पूरी होगी और बहुत जल्दी पूरी होगी। Okay, so please don't give up on your dreams. Second card जो आपके लिए है वो है एट ऑफ सोर्ड्स का card. So eight of swords का कार्ड कहीं ना कहीं इंडिकेट ये कर रहा है कि आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे हो, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में जो है कि एक सेम ही साइकिल रिपीट होए जा रही है और आप सेम सिचुएशन में बार बार आके फंस जाते हो, स्टक हो जाते हो और आपको यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता नहीं निकल पाता है। बट एक्चुअली सिचुएशन ये है कि ये सब चीज़ें जो है ये आपके माइंड में है, रियल लाइफ में नहीं है। रियल लाइफ में आप अगर चाहो तो यहाँ से आप चल के आप बाहर निकल सकते हो, अपने आप को इस स्टक सिचुएशन से अपने आप को फ्री कर सकते हो, पर शायद आप खुद ही कोशिश नहीं कर रहे हो। तो आपको ज़रूरत है थोड़ा सा कोशिश करने की, अपनी लाइफ पे थोड़े से एफर्ट्स लगाने की, थोड़ा सा अपनी सोच को पॉजिटिव रखने की, थोड़ा सा इस नेगेटिव माइंडसेट से बाहर निकलने की और अपने आंखों पे से पट्टी हटा के लाइफ की थोड़ी सी अच्छी चीज़ों में फोकस करने की। ओके, सो अपने आप को इस नेगेटिव सिचुएशन से बाहर निकालिए। ये सब आपके मेंटली मेंटल सिचुएशंस हैं ये, ठीक है। आपके रियल लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं है, बट आपका जो माइंड है वो आपके साथ गेम्स खेल रहा है जो कि आपको नेगेटिव सोचने में मजबूर कर रहा है। सो, यहाँ से बाहर निकलिए क्योंकि आपकी लाइफ बहुत अच्छी है, आपकी लाइफ में मिरेकल्स होने वाले हैं, बट कहीं ना कहीं आपका माइंड जो है वो आपको ट्रिक कर रहा है कि आप नेगेटिव ही सोचो, आप ओवर थिंकिंग करो, तो आपको ये सब करने से बचना है। Okay, then third card we have for you is ten of swords. Eight of swords के बाद टेन ऑफ सोर्ड्स। तो ये जो भी सिचुएशन है जो आपको परेशान करके रखी हुई है, ठीक है, आप रात को सो नहीं पा रहे हो, आप परेशान रह रहे हो, आप स्टक फील कर रहे हो, उस सिचुएशन की एंडिंग होगी, ठीक है। जो भी सिचुएशन नेगेटिव चल रही है ना वो सब एंड हो जाएंगी और आपकी लाइफ में आपको फ्रीडम मिलेगा। जो टॉक्सिक साइकिल चल रही है, जो सेम सेम पैटर्न रिपीट हुए जा रहे हैं, जो कुछ भी नेगेटिव है आपकी लाइफ में, नेगेटिव आते, नेगेटिव सोच, एनीथिंग, वो सब नेगेटिविटी की एंडिंग होगी। या अगर आप बहुत वक्त से एक बुरी चीज़ में फंसे हुए हो और आप चाह रहे हो कि आपको वहाँ छुटकारा मिल जाए, ठीक है, कोई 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 हेल्थ इशू है या कुछ भी है जहाँ से आप छुटकारा चाह रहे हो, जहाँ से आप चाह रहे हो कि वो ख़त्म हो जाए, तो वो चीज़ एंड होने वाली है और आपकी लाइफ में आपको रिकवरी मिलेगी और फ्रीडम मिलेगा उस नेगेटिव सोच से, ठीक है। Then fourth we have is Wow, we have new life. See, एक एक नई ज़िंदगी आपको डिवाइन की तरफ से मिल रही है। It it will be a new beginning, a new life. आपकी लाइफ में ये नई शुरुआत आने वाली है बहुत जल्द। जिस नई शुरुआत का आप इंतज़ार कर रहे हो ना, वो आपकी लाइफ में बहुत जल्दी मैनिफेस्ट हो रही है। अगर आप पॉजिटिव रहोगे तो आप ये चीज़ें और जल्दी मैनिफेस्ट कर पाओगे। Okay, so divine is giving you a new chance to start your new life. Okay, एक न्यू लाइफ आप मैनिफेस्ट कर रहे हो जहाँ पे आपका एकदम नया वर्जन होगा, जहाँ पे आप बहुत पॉजिटिव फील करोगे। Then we have for you is life purpose. So अभी आपको ज़रूरत है अपने लाइफ पर्पस पे फोकस करने की, ठीक है। अभी कुछ चीज़ें हैं जो आपकी लाइफ में सही नहीं चल रही है, बट फ़िलहाल आपको डिवाइन ये कह रहे हैं कि अपने लाइफ पर्पस पे फोकस करिए। आप क्या करना चाहते हो इस लाइफ में, आप उस चीज़ पे फोकस करिए। और अगर आप वेट कर रहे हो अपने यूनियन का, तो अभी आपके यूनियन में टाइम है। सो यहाँ पे दो बर्ड्स हैं, बट ये अभी दूर है, अभी यूनियन में टाइम है। तो जब तक आपका यूनियन नहीं होता तब तक आप अपने लाइफ पर्पस पे फोकस करिए, अपना हार्ट चक्र पे वर्क करिए, ठीक है, पॉजिटिव रहिए और अच्छा पॉजिटिव अट्रैक्ट करिए अपनी लाइफ में, ठीक है। And then last card we have for you is perseverance, the motivation to keep going despite the odds. So अभी आपको लाइफ में सिर्फ आगे बढ़ते रहना है, भले ही सिचुएशन काफ़ी ऑड है, भले ही सिचुएशन अभी सही नहीं चल रही है आपकी लाइफ में, बट फिर भी आगे बढ़ते रहो, बढ़ते रहो, बिकॉज यही इसी तरह से आप जैसे आगे आप बढ़ते रहोगे ना, तो आप अपने आप को एट ऑफ सोर्ड्स सिचुएशन से निकाल के अपने आप को टेन ऑफ सोर्ड्स पे ले आओगे, आपको लाइफ में रिकवरी फ्रीडम मिल जाएगा और इस नई शुरुआत को आप बहुत जल्दी मैनिफेस्ट कर लोगे। Okay, so just keep going despite the odds. So आगे बढ़ते रहो गाइस, और आपकी लाइफ में आप इम्पॉसिबल पे बिलीव करें कि सब कुछ अच्छा होगा आपकी लाइफ में। ओके गाइस, सो ये है आपकी reading. Like, share, subscribe. Thank you.